Good morning everyone, welcome to our YouTube channel. और इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं चार स्टॉक्स के बारे में और इनका chartstudies करेंगे, चार्ट एनालिसिस करने वाले हैं और किस तरीके का साइकोलॉजी रहने वाला है इन स्टॉक्स के अंदर वो हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक आप लोग जरूर देखिएगा और लेवल्स को नोट डाउन कर सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, जिससे आप लोग उन लेवल्स पर अगर स्टॉक आता है तो एक्शन ले सकते हैं, अपने वॉच लिस्ट में डालकर स्टॉक्स को रख सकते हैं। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो अगर अच्छा लगता है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। सबसे पहला कमेंट बॉक्स में जो स्टॉक्स आया था वो था LTIMindtree का। तो LTIMindtree का अगर देखें तो मैं आपको क्लियरली बताता हूं, यहां से स्टॉक देखिए फॉल हुआ था, ये हुआ था अप्रैल 2022 में और यहां से स्टॉक नीचे गिरा। आप लोग देखें अगर तो लगभग लगभग ऑलमोस्ट 40% का करेक्शन स्टॉक के अंदर हुआ। उसके बाद इस स्टॉक ने एक रेंज बनाई, जो रेंज में आप लोगों के सामने देखिए ये वाली रेंज बनाई। अब ये रेक्टेंगल ड्रॉ करते ही आप लोगों को इजीली पता चल गया होगा कि ये स्टॉक किस रेंज के अंदर घूम रहा है। और अभी मैं आप लोगों को एक आरएसआई का तरीका बताता हूं जिससे आप हमेशा अच्छा पैसा बनाते रहेंगे। सबसे पहले आप लोग देखिए स्टॉक यहां से नीचे गिरा, ठीक है, और ऊपर गया, लगभग लगभग रेजिस्टेंस के पास गया, ये हमने देख लिया। अब स्टॉक जब भी इस रेंज पर आएगा ना, इस वाली रेंज पे हमें स्टॉक में बाइंग लगानी चाहिए। तो स्टॉक आया और देखिए कितना जल्दी टारगेट अचीव कर लिया और यहां हम स्टॉक से बाहर निकल गए। और अब ये स्टॉक यहां पर ही ट्रेड कर रहा है। ये ब्लैक कलर की जो लाइन है 200 का मूविंग एवरेज है, यहां पर ये स्टॉक सपोर्ट ले सकता है। लेकिन अभी अगर एंट्री करने के लिए बोलेंगे तो एंट्री का टाइम परफेक्ट नहीं है। लेकिन आप लोग देखें इस रेंज में क्या वर्क किया है। आप लोग देखें स्टॉक नीचे गिरा, आरएसआई देखिए यहां पर देखिए आरएसआई थोड़ा सा मैं इसको इधर कर लेता हूं और आरएसआई को थोड़ा सा नीचे करता हूं, एक्चुअली इधर कर लेते हैं, ठीक है। तो आप लोग देखिएगा कितना अच्छा आरएसआई वर्क कर रहा है इस स्टॉक के अंदर। देखिए 40 से नीचे आया, सपोज यहां बाय कर लिया, यहां पर आ गया, यहां बाय कर लिया और 20 के आसपास आया, यहां और बाय कर लिया। उसके बाद दो बाइंग लगा दी आप लोगों ने। उसके बाद तीन बाइंग के लिए हमारे पास पैसा होना चाहिए, दो बाइंग लगी हमारी। और उसके बाद देखिए आरएसआई जब भी यहां आता है और यहां पर देखिए ये 70 के आसपास आता है, यहां प्रॉफिट बुक किया। आप लोग देखें वापस से आरएसआई नीचे आया, यहां पर देखिए 40 को टच किया, बाई किया और फिर से देखिए आपका टारगेट यहां अचीव हुआ। और फिर से आप लोग देखिएगा, आरएसआई फिर से नीचे आया। यहाँ पर देखिएगा आप, यहाँ पर एक बाइंग यहाँ लगी और एक बाइंग यहाँ लगी, यहाँ पर लगा दिया, उसके बाद नीचे आता है, हमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ हमारी सेकंड स्ट्रेटेजी से और पैसा लग गया, तीन बाइंग लग गई, उसके बाद देखिए फिर से टारगेट अचीव कर लिया, वापस आया और नीचे थोड़े दिन ठहरा और वापस से टारगेट अचीव कर लिया। और इस बार क्या हुआ है, फिर से आया था, ऊपर की तरफ गया, लेकिन कोई न्यूज आई होगी या कुछ हुआ होगा, बिग वॉल्यूम के साथ नीचे गिरा है, फिर से आरएसआई 40 है। तो इस स्ट्रेटेजी के बेस पर हम लोग यहाँ बाय कर सकते हैं, नीचे आएगा तो और बाय करेंगे। और यहाँ पर आ गया, अगर यहाँ पर अगर आ गया तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी हमारे पास बन जाएगी, because वहां से क्या होगा ना, देखिए अब इस स्टॉक में क्या करना है, ये स्टॉक यहां से कितना है, 15% का फुल मैक्सिमम दिखा सकता है। ऐसा नहीं कि इससे नीचे नहीं जा सकता, नीचे जाने के बाद ऊपर आ जा आ सकता है, लेकिन 15% के फुल के अकॉर्डिंग हमें क्या करना पड़ेगा, इस स्टॉक में एंट्री करनी पड़ेगी। और इस रेंज का जब ब्रेकआउट होगा तो इतना तो टारगेट आप लोग मानकर चलिए कि ये वाला जो है ना, यहाँ पर एक पैटर्न बनने की कोशिश करेगा, जो पैटर्न बाद में बनने की कोशिश करेगा। तो अगर आपका वन ईयर का व्यू है ना, तो इस स्टॉक में सिक्स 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 जीरो का टारगेट लेकर आप लोग चल सकते हैं, जो कि करंट प्राइस से कितना है देख लेते हैं। करंट प्राइस से ऑलमोस्ट 37% का है, तो वन ईयर के लिए स्टॉक अच्छा रहने वाला है। तो मैंने डिटेल से आप लोगों को बताया, आगे के स्टॉक हम ब्रीफ में डिस्कस कर लेंगे। इसमें मैंने आपको आरएसआई स्ट्रेटेजी भी बताई और एक ये रेंज ट्रेडिंग जो होती है, सपोर्ट का बहुत अच्छे तरीके से यूज करना, वो स्ट्रेटेजी भी मैंने आप लोगों को बताया, और 200 का भी अभी सपोर्ट आ रहा है। तो सब तरफ से देखें तो स्टॉक अच्छा लग रहा है, लेकिन अभी बड़ा अमाउंट लगाने का टाइम नहीं है। अमाउंट सपोज आप लोगों के पास 50,000 है तो 20,000 अभी लगा सकते हैं। 20,000 अगर यहां से 5% नीचे गिरा और लगाया, और 5% नीचे गिरा 10,000 लगाकर स्टॉक को छोड़ दो, मिल जाएगा रिटर्न वन ईयर में। नेक्स्ट स्टॉक होने वाला है कैम्स का। कैम्स का अगर देखें तो अगेन देखिए रेंज बनी थी स्टॉक में, आप लोग देखें ये वाली रेंज बनी थी और उसके बाद स्टॉक ऊपर गया था, उसके बाद देखिए फिर से नीचे आया और अब वापस से ऊपर की तरफ जाने का कोशिश करेगा ये स्टॉक, और यहां से एक अच्छा टारगेट नजर आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं क्लियर कट अगर मैं इसको करंट प्राइस से भी अगर कंसीडर करता हूं तो करंट प्राइस से 14 परसेंटेज का आ रहा है, तो इजीली अगर फाइव टू सिक्स मंथ का व्यू है तो केम्स अच्छा रहने वाला है और अगर ये ब्रेक होता है तो 3000 केम्स नजर आ सकता है। तो अच्छे लेवल पर है केम्स भी। अभी मार्केट में स्टॉक्स अच्छे क्वालिटी स्टॉक ज्यादा लोअर प्राइस पर मिल नहीं रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो अभी चले नहीं है, जैसे रिलैक्सो फुटवियर हो गया, बाटा इंडिया अभी चलना स्टार्ट किया है। तो इस तरीके के बहुत सारे स्टॉक है जो अवेलेबल हैं। तो हम लोगों को क्या करना है, अगर हमारे जैसे ही टारगेट हिट होते हैं किसी स्टॉक के अंदर तो वहां से प्रॉफिट बुक करना है और जो लोअर प्राइस पर स्टॉक चल रहा है उसके अंदर अमाउंट को शिफ्ट करना है। इस तरीके से करेंगे तो मार्केट में कभी भी पोर्टफोलियो ज्यादा माइनस में नहीं दिखेगा और अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। नेक्स्ट स्टॉक है इन्फोसिस का, और इन्फोसिस में मैंने लाइंस ड्रॉ करके रखी है। इन्फोसिस में अगर देखें तो आप लोग देखिए ये रेंज बना था, यहाँ आया और टारगेट इजीली अचीव किया, यहाँ आया, इस बार क्या हुआ, स्टॉक नीचे गिर गया, कोई बात नहीं। हमारा फोर्टीन, ट्वेल्व फोर्टी का फिर से यहाँ पर देखिए, पीछे से अगर बैक टेस्टिंग करेंगे ना तभी आप लोगों को स्टॉक को बाय करने का कन्विक्शन आएगा। तो यहाँ से ट्वेल्व फोर्टी पर बाय किया, अगर इसका एवरेज निकाला जाए तो ऑलमोस्ट थर्टीन हंड्रेड से थर्टीन टेन के अंदर आएगा। तो वहां से अभी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम उस बाइंग प्राइस से थोड़ा ऊपर चल रहे हैं, तब भी अगर हमारे पास पेशेंस है तो हमने होल्ड किया हुआ है। अगर स्टॉक और बाय चांस आईटी गिरा और नीचे आ गया तो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी बन जाएगी और करंट प्राइस पर भी एंट्री कर सकते हैं। यहां से सीधा सीधा अगर स्टॉक में देखा जाए, ये ड्रॉ नहीं हो रहा है, मैं आप लोगों को बताता हूं। तो आप लोग देखिए स्टॉक जो है यहां से अगर हम लोग देखें तो यहां से भी अगर पहला टारगेट अगर देखेंगे ऑलमोस्ट टेन परसेंट का टारगेट आ रहा है। तो टेन परसेंट अगर थ्री मंथ में भी आता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर हमारा टेक्निकल टारगेट देखें तो ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का आ रहा है। तो with in six to eight month अगर ट्वेंटी थ्री परसेंट भी मिलता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इन्फोसिस भी एक अच्छे प्राइस पर चल रहा है। उसके बाद अगर हम लोग देखें तो विनती ऑर्गेनिक्स का स्टॉक होने वाला है जो कि मैंने ड्रॉ करके रखा हुआ है। आप लोग देखें यहाँ से स्टॉक बार बार यहाँ आता है, बाउंस बैक करता है, बार बार यहाँ आता है, वन टू थ्री फोर फाइव। तो इस बार भी इसी तरीके का मूवमेंट इस स्टॉक के अंदर रह सकता है। करंट प्राइस से अगर हम लोग ये वाला भी देखते हैं तो इजीली ट्वेंटी परसेंट का ट्रेड बन रहा है। तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप लोग अच्छे तरीके से रिसर्च कीजिए और अगर आपको सही लगता है तो पोजीशन भी बना सकते हैं। मेरा बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन किसी भी स्टॉक के अंदर नहीं है, financial advisor से सलाह जरूर लीजिए। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you for watching this video.